नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से Himindia education YouTube channel पे। दोस्तों, एक बार फिर से Himindia education आपके लिए इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन लेके आया है। इस वीडियो में हम लोग आपके साथ जो है जेबीटी भर्ती से रिलेटेड ही चर्चा करेंगे। तो वीडियो में देखेंगे हम लोग कि जेबीटी की भर्ती के दौरान जो BATCHWISE काउंसलिंग में एस्पिरेंट जा रहे हैं वो कौन से एसेंशियल डॉक्यूमेंट जो है अपने साथ लेके जाएंगे, किन किन डॉक्यूमेंट के आधार पे जो है उनकी भर्तियां होगी। तो इसी विषय में जो है आज हम लोग आपके साथ एक डिप्टी डायरेक्टर ऑफिस कांगड़ा की तरफ से जो आज नोटिफिकेशन जारी की गई है JBT BATCHWISE से रिलेटेड, उसकी चर्चा करने जा रहे हैं। क्योंकि BATCHWISE का प्रोसेस जो है वो सेम रहने वाला है सभी ज़िलों के लिए। तो ये डॉक्यूमेंट जो हम लोग इस कांगड़ा की नोटिफिकेशन के साथ शेयर करेंगे, तो आप अगर अदर डिस्ट्रिक्ट में भी जाना चाहते हैं तो भी ये अपने जो मूल प्रमाण पत्र होंगे अपने साथ लेके ज़रूर जाएं। सबसे पहले तो प्रेस नोट की बात करें तो ये प्रेस नोट जो है तेईस फरवरी को जो है रिलीज़ किया गया था डिप्टी डायरेक्टर ऑफिस कांगड़ा की तरफ से, जो कि धर्मशाला में स्थित है। इनकी तरफ से जो है BATCHWISE काउंसलिंग की जो तिथियां निर्धारित की गई है वो एक मार्च और दो मार्च दो हज़ार तेईस की गई है। एक मार्च को जो है कांगड़ा ज़िले के जितने भी अभ्यर्थी है वो इस कैटेगरी में जो आते हैं वो इस BATCHWISE काउंसलिंग को अटेंड कर सकते हैं। जो अन्य ज़िला के अभ्यर्थी हैं वो दो मार्च को जो है अपनी BATCHWISE काउंसलिंग में जो है ज़िला कांगड़ा के लिए पार्टिसिपेट कर सकते हैं। और इसका एक तो ये डेट होगी जो सबसे इम्पोर्टेंट होती है किसी भी नोटिफिकेशन में कि BATCHWISE काउंसलिंग कब होने वाली है। दूसरा दोस्तों, इस चीज़ पे ध्यान ज़रूर दिया करें कि जो काउंसलिंग की स्थान है वो कौन सा है, क्योंकि डिप्टी डायरेक्टर धर्मशाला में जो है इनकी तरफ से जो स्थान आपकी काउंसलिंग के लिए निर्धारित किया गया है वो नर्सरी मिडिल स्कूल धर्मशाला किया गया है। इस पे आप ध्यान देंगे कि वेन्यू कौन सा रखा गया है, कि कहीं आप गलती से कुछ गलत एड्रेस पे जो है आप ना पहुंच जाएं सेम डे उस दिन। तो इस वजह से कि किसी भी नोटिफिकेशन की जब BATCHWISE काउंसलिंग की नोटिफिकेशन होती है उसमें डेट और वेन्यू को बड़े ध्यान से जो है आप चेक किया करें। तो अब इस BATCHWISE काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कौन कर सकते हैं? जेबीटी वाले कैंडिडेट कर सकते हैं, जिन्होंने डीएलएड कर रखा है वो कर सकते हैं, जिन्होंने बीएड कर रखी है वो भी कर सकते हैं। लेकिन सबसे अनिवार्य बात जो है कि जेबीटी का टेट पास जो है उन अभ्यर्थियों के पास होना अनिवार्य रहेगा। जेबीटी का टेट का मतलब जो फर्स्ट टू फिफ्थ क्लास के लिए एचपी बोर्ड की तरफ से जो है टेट की परीक्षा करवाई जाती है उसका वैलिड सर्टिफिकेट होना उनके पास अनिवार्य रहेगा, तभी जो है इसमें वो एलिजिबल माने जाएंगे। इसके अलावा जो है अब आपने जब वहाँ पे काउंसलिंग के में जाना है तो इनकी तरफ से जो है एक बायोडाटा फॉर्म प्रोवाइड करवाया गया है। इस बायोडाटा फॉर्म को जो है फिल करके जो है आप अपने साथ काउंसलिंग में लेके जाएंगे।
उसके बाद इम्पोर्टेंट पॉइंट की बात करें तो <clears throat> पहले ये देखते हैं कि टोटल 53 पोस्टों के लिए जो है डिप्टी डायरेक्टर कांगड़ा ने जो है वैकेंसीज जारी की है, जिसमें कि जनरल की 18 पोस्टें हैं और बैच 2007 तक के कैंडिडेट इसमें बुलाए गए हैं। जनरल ईडब्ल्यूएस की छः पोस्टें हैं 2011 तक के कैंडिडेट बुलाए गए हैं। एससी की नौ पोस्टें हैं 2011 तक के कैंडिडेट बुलाए गए हैं। S C I R D P की तीन पोस्टें हैं 2016 बैच तक के कैंडिडेट इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। S C ward of freedom fighter के अप टू डेट कैंडिडेट जा सकते हैं। एसटी की तीन पोस्टों के लिए 2011 कैंडिडेट, एसटी आईआरडीपी के भी 2011, ओबीसी का भी 2011, ओबीसी आईआरडीपी का भी 2011 तक के जो कैंडिडेट है जिन्होंने टेट पास किया है जेबीटी का, वो इसमें जो है इंटरव्यू में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। जो सर्टिफिकेट्स आपने साथ लेके जाने हैं उसमें मैट्रिक का सर्टिफिकेट हो गया, प्लस टू का हो गया, टेट पास हो गया, JBT, डीएलएड, बीएड जो भी आपने कर रखी है उसका, उसके साथ एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज का रजिस्ट्रेशन कार्ड हो गया, अपना हिमाचल का बोनोफाइड हो गया, करेक्टर सर्टिफिकेट हो गया, आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग अगर आप किसी कैटेगरी में आती है एस सी, एस टी या ओबीसी में तो उसका सर्टिफिकेट, आईआरडीपी, बीपीएल में आती है तो उसका सर्टिफिकेट, उसके साथ उसके बाद जो है आपने अपनी सत्यापित जितने भी आपके एसेंशियल DOCUMENTS हैं उन सब की जो है फ़ोटोस्टेट कॉपी अपने साथ लेके आनी है और अपनी सेल्फ अटेस्टेड जो दो फ़ोटो हो गए वो भी जो है आप अपने साथ कैरी ज़रूर करेंगे। किसी प्रकार की अधिक जानकारी के लिए आप इनके दिए गए कॉन्टैक्ट नंबरों पे भी इन्हें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और इसके साथ साथ जो है पंद्रह मार्क्स की जो वेटेज है वो भी इनकी तरफ से रखी गई है। सेम बैच के कैंडिडेट आते हैं तो इसमें जो है वेटेज भी एक अहम रोल अदा करेगी। तो ये दोस्तों अपडेट था हमारा और ये जो मूल प्रमाण पत्र आप इनकी तरफ से बताए गए हैं, आप किसी भी काउंसलिंग में अटेंड करने जब जा रहे हैं तो ये सर्टिफिकेट जो है अपने साथ ज़रूर लेके जाएं। तो ये कांगड़ा का अपडेट था। इसके बाद जिला सिरमौर और सोलन की तरफ से भी जो है ये जारी कर दी गई है नोटिफिकेशन की डेट्स JBT BATCHWISE की, उसकी भी जल्द ही हम लोग आपके साथ वीडियो के माध्यम से अपडेट लेके आएंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching Himindia education. Channel को सब्सक्राइब, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर, लाइक जरूर कीजिएगा।